प्यारे अभ्यर्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel RP study fever में। तो दोस्तों अभी तक का सबसे ज़्यादा डिमांडिंग वीडियो BSTC 2022 के अभ्यर्थियों के लिए, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा ये वीडियो डिमांड में लाया जा रहा था कि सर हम पहली बार BSTC का एग्ज़ाम देने वाले हैं, ठीक है ना। इस बार का BSTC की परीक्षा जो आपकी 8 अक्टूबर को होने वाली है, जो भी छात्र छात्राएँ जिन्होंने पहले एग्ज़ाम दे रखा है और दूसरी या तीसरी बार एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके लिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन दोस्तों जितने भी अभ्यर्थी पहली बार BSTC का एग्ज़ाम इस बार देने वाले हैं उनके मन में काफ़ी सारे प्रश्न थे। मैंने कहा कि जो भी प्रश्न आपके मन में है वो कमेंट बॉक्स में पूछ लेगा। काफ़ी सारे अभ्यर्थी ने प्रश्न पूछे हैं तो सभी को आंसर देना मुश्किल था, इसीलिए सभी प्रश्नों को संग्रहित करते हुए मैंने अलग से ये वीडियो बना दिया है। तो एग्जाम देने से पहले दोस्तों इस वीडियो को कंप्लीटली वॉच करना है, क्योंकि काफ़ी सारी गलतियाँ जो है BSTC के अभ्यर्थी जो नहीं जानते हैं, पहली बार एग्जाम देने वाले हैं वो करते हैं, और दोस्तों जिनके कारण उनके परीक्षा में मार्क्स कम रह जाते हैं, कहीं कहीं का, ठीक है ना, कईयों का पेपर भी रद्द हो जाता है क्योंकि बहुत बड़ी वो गलती करते हैं, ठीक है ना। जनरल और संस्कृत के अभ्यर्थी जो फॉर्म अप्लाई करते हैं वो बहुत बड़ी गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं वो वीडियो के एंड में जरूर बताऊंगा, वीडियो को आपको एंड तक वॉच करना है। तो क्या क्या आपके मन में प्रश्न थे BSTC 2022 को लेकर, सबसे पहले उन पर चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे BSTC 2022 की 8 अक्टूबर की जो आपकी परीक्षा होगी उसका शेड्यूल किस प्रकार से रहने वाला है, कब से कब तक कितने टाइम की आपकी जो है परीक्षा होगी, साथ साथ में BSTC एग्जाम में आपको साथ साथ में क्या लेकर जाना है, ठीक है ना। इसके अलावा दोस्तों कौन सा पेन आपको यूज़ करना है, OMR sheet के बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे, किस प्रकार से आपको OMR sheet भरनी है, किस पेन से भरनी है वो भी आपको बताया जाएगा। फिर दोस्तों रप कार्य के लिए, दोस्तों रप कार्य किस में प्रयोग होता है, तो यहाँ पर जैसे रीजनिंग में, रीजनिंग में सबसे ज़्यादा जो रप कार्य हैं, जो रद्द कार्य हैं आप कह सकते हैं, वो किया जाता है। तो वो आपको कहाँ करने को मिलेगा, क्या आपको रब का पन्ना या पेपर दिया जाएगा, तो उसके बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं। और दोस्तों वो गलती जो पिछली बार BSTC अभ्यर्थियों ने की थी या कहीं कहे जितने भी बार BSTC का एग्जाम देते हैं वो सभी करते हैं, कौन सी गलती है ताकि आप ना करें, आपका पेपर रद्द ना हो, तो उस गलती के बारे में भी चर्चा करने वाले हैं। उसके अलावा दोस्तों काफ़ी सारे जो टेक्निकल है, जो टेक्निकल प्रोडक्ट है, घड़ी, मोबाइल वगैरह हो गए, और आधार कार्ड के बारे में, पासपोर्ट साइज फोटो के बारे में, एडमिट कार्ड के बारे में सभी की जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों पेपर जब आपको दिया जाएगा, पेपर आप जब आपको दिया जाएगा तो उसमें कैसे किन प्रश्नों को चार टॉपिक्स में आपके बंटा हुआ है, किन टॉपिक्स को आपको पहले करना है, किन को आपको बाद में करना है, टाइम मैनेजमेंट किस प्रकार से करना है, पूरी जानकारी डिटेल से इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो को, केवल इस वीडियो को आपको एंड तक वॉच करना है ताकि BSTC 2022 का जब आप एग्जाम देने जाओगे तो ये गलती आपके द्वारा ना हो और बिल्कुल निश्चिंत निश्चिंत होकर आप एग्जाम दे पाए। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम शुरू करते हैं BSTC परीक्षा 2022 के शेड्यूल को लेकर। तो आपको मालूम है दोस्तों 8 अक्टूबर को, ठीक है ना, 8 अक्टूबर को आपका जो है एग्जाम। और दोस्तों BSTC 2022 के महत्वपूर्ण प्रश्नों की अगर आप क्विज में हिस्सा लेना चाहते हैं, ठीक है ना, तो दोस्तों प्ले स्टोर पर BSTC क्विज 2022।
ऐप नाम से आपको जो है ऐप इंस्टॉल करना है। वहाँ पे दोस्तों राजस्थान जीके, रीजनिंग, मानसिक योग्यता जिसे हम कहते हैं, टीचिंग एप्टीट्यूड के साथ लैंग्वेज से संबंधित सारी वीडियोस की दोस्तों आपको क्विज में हिस्सा लेने को मिलेगा, जहाँ पर आप अपना लेवल जाँच सकते हैं। तो किस प्रकार से आपको ऐप को इंस्टॉल करना है, चलिए प्ले स्टोर पर बढ़ते हैं।
तो दोस्तों BSTC 2022 की फ्री में तैयारी करने के लिए सिंपली से आपको प्ले स्टोर पर सर्च करना है BSTC क्विज 2022। वहां पे इस ऐप को आपको ओपन कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद जब आप इसे ओपन करोगे तो आपको राजस्थान जीके, शिक्षण अभिरुचि, रीजनिंग के साथ साथ लैंग्वेज से संबंधित सभी वीडियोज़ मिल जाएगी। यहाँ पर जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको विभिन्न क्विज मिल जाएगी, जहाँ पर आप इनमें फ्री में हिस्सा ले सकते हैं।
होने वाला है। सभी के एडमिट कार्ड लगभग सभी ने डाउनलोड कर लिए होंगे। उस एडमिट कार्ड में दोस्तों आपके सेंटर का नाम भी दे रखा होगा, ठीक है ना, सेंटर का नाम भी दे रखा होगा। इस बार सेंटर काफ़ी लोगों के बहुत दूर आए हैं, किनके पास भी आए हैं। तो जिनके दोस्तों दूर सेंटर आए हैं, ठीक है ना, दूर सेंटर आए तो वो परीक्षा से जल्दी निकल जाए, ठीक है ना, एग्जाम देने सुबह जल्दी निकल जाए। हालांकि दो बजे से लेकर आपके जो हैं कितने पाँच बजे तक तीन घंटों का एग्जाम होगा, तीन घंटों का आपका एग्जाम होगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका सेंटर भी मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों आपको जल्दी निकलना है और परीक्षा सेंटर पर दोस्तों आपको एक घंटे एक घंटा पहला पहुंचना है, क्योंकि दोस्तों परीक्षा से पहले आपको वहां के टीचर्स द्वारा, जहां पर भी कॉलेज स्कूल में आपका सेंटर आया है, वहां के टीचर्स द्वारा आपको सामान्य इंस्ट्रक्शन निर्देश दिए जाएंगे, तो उनको आपको सुनना है और एक घंटे आपको सेंटर पर पहले पहुंच जाना है, ठीक है ना, ताकि आप रोल नंबर, रूम नंबर वगैरह वहां पर चेक कर पाएंगे। तो सबसे पहले सावधानी आपको ये रखनी है, परीक्षा देने टाइम जो आप जाएंगे तो जल्दी निकल जाइए सुबह और परीक्षा सेंटर पर एक घंटे आपको पहले पहुंच जाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों पाँच पॉइंट निन्यानवे लाख, ठीक है ना, लगभग छः लाख अभ्यर्थियों ने इस बार फॉर्म जो है अप्लाई किए हैं। इनमें से काफ़ी सारे अभ्यर्थी ऐसे होंगे जो कि एग्जाम देने नहीं जाएंगे, कि उन्होंने फॉर्मेलिटी के लिए जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया या फिर किनका सेंटर दूर आया है तो वो भी एग्जाम देने नहीं जा सकते, ठीक है ना। तो काफ़ी सारे अभ्यर्थी इनमें से कम हो जाएंगे छः लाख में से। तो, तो जितने भी अभ्यर्थी फॉर्म जो एग्जाम देने जाएंगे सुबह जल्दी निकल जाना है और सेंटर्स पर एक घंटे पहले पहुंच जाना है, ठीक है ना। उसके अलावा दोस्तों आपको प्रश्न पूछा गया है कि बीएसटीसी एग्जाम में जब आप देने जाएंगे एग्जाम तो साथ में क्या-क्या लेकर जाना है। देखिए दोस्तों तीन चीज़ें महत्वपूर्ण हैं। देखिए एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड लगभग आप सबने निकाल ही लिया होगा, उसमें आपको रोल नंबर भी दे रखे होंगे, इसके अलावा उसमें आपका एग्जाम सेंटर भी, जिला भी सब दिया रखे होंगे, ठीक है ना। तो एडमिट कार्ड आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है कि आपने साथ में लिया या नहीं है, ठीक है ना। एग्जाम देने से पहले दस बार आपको चेक कर लेना है कि मैंने अपना एडमिट कार्ड साथ में लिया या नहीं है, क्योंकि इसके बिना दोस्तों आपको एंट्री भी नहीं मिलेगी। और जब आप एंट्री नहीं मिलेगी तो कितनी भी आपने पढ़ाई की है, 400 प्लस का टारगेट रखा है, आपको एग्जाम जो है रद्द कर दिया जाएगा, आपको एग्जाम में बैठने नहीं दिया जाएगा। तो सबसे बड़ी गलती ये आपको नहीं करनी है, 10 बार चेक कर लेना है एडमिट कार्ड साथ में है या नहीं। इसके अलावा दोस्तों जो घड़ी, ठीक है ना। घड़ी, मोबाइल, इसके बारे में भी काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने आंसर किया। देखिए दोस्तों ये चीज़ें आपको जो टेक्निकल चीज़ें हैं वो पेपर लीकिंग के कारण दोस्तों आपको नहीं साथ में ले जाने नहीं दिया जाएगा, ठीक है ना। हालांकि आप सेंटर पर साथ ले जा सकते हैं, लेकिन जब आप परीक्षा देने जाएंगे तो उस समय आपको साथ ले, ले जाने नहीं दिया जाएगा, आपको बाहर ही काउंटर पर इनको रखा दिया जाएगा, ठीक है ना। तो इनको आप साथ ले जा सकते हैं, मोबाइल आप साथ ले जा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों परीक्षा आपकी दो से पाँच तक होने वाली है। तो इससे पहले आप मोबाइल से अपने जितने भी टॉपिक शेष रहे होंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बीएसटीसी को लेकर, उनको आप देख सकते हैं ताकि आपकी तैयारी और मजबूत हो जाए। तो मोबाइल साथ में ले जाए। टाइम वॉच के लिए आपको घड़ी जरूर ले जानी है, लेकिन दोस्तों आपको सेंटर में मुझे नहीं लगता है कि घड़ी ले जाने दिया जाएगा, ठीक है ना। तो वहाँ पर आपकी घड़ी वगैरह लगी रही होगी और तीन घंटों का आपका जो है समय दिया जाएगा, जिसके अंतर्गत आपको पूरा पेपर करना पड़ेगा। किस प्रकार से पेपर करना है, कौन से प्रश्नों को करना है पहले, उन सभी के बारे में चर्चा करने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको एक पासपोर्ट साइज जो है आधार कार्ड, लाइसेंस, पासपोर्ट, यानी कि एक आइडेंटिटी कार्ड आपको ले जाना है, ठीक है ना, जिससे आपकी पहचान होती है। अब इसके अंतर्गत आप क्या क्या ले जा सकते हैं, एक आपको ले जाना पड़ेगा, या तो आधार कार्ड आप ले जाइए, या फिर अगर आपका लाइसेंस बना है तो लाइसेंस ले जाइए, या फिर आप अपना पासपोर्ट ले जा सकते हैं। तीनों चारों चीज़ों में से एक चीज़ आप ले जा सकते हैं। मेरी माने तो आधार कार्ड सबसे बेस्ट रहेगा। एडमिट कार्ड के साथ अपना आधार कार्ड साथ ले जाइए, ठीक है ना। इसके अलावा दोस्तों एक फोटो अपनी पासपोर्ट साइज ले जाइए, ठीक है ना। हालांकि फोटो का गाइडलाइन के अंदर दे नहीं रखा है, लेकिन फिर भी दोस्तों एक फोटो साथ में आपकी पासपोर्ट साइज ले जानी चाहिए। तो ये तीन चीज़ें दोस्तों, पहला एडमिट कार्ड, पहला एडमिट कार्ड आपको साथ में ले जाना है। इसके अलावा दोस्तों अपना एक आधार कार्ड साथ में ले जाना है। इसके अलावा दोस्तों एक फोटो आपको साथ में ले जाना है, ठीक है ना। इसके अलावा साथ में आपको कुछ भी नहीं ले जाना है, क्योंकि दोस्तों तीन घंटे की ही तो बात है। तीन घंटे के बाद आप जो चाहे वो कर लीजिए, आपको कुछ कोई, कोई कुछ नहीं कहेगा, ठीक है ना। इसके अलावा दोस्तों काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न क्या है, एग्जाम में जब ओ एम आर सीट आप फिलअप करोगे तो उसमें कौन सा पेन आपको यूज करना है, ये काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने जो है प्रश्न किया है। तो इस प्रश्न का भी मैं आंसर दे दूं। देखिए दोस्तों आपको ब्लैक पेन ले जाना है, ब्लैक पेन माने काला पेन, ठीक है ना। काले पेन से ही आपको जो है वहां पर गोले भरने हैं जो भी ओ एम आर सीट में दिए होंगे। तो सबसे पहले दोस्तों ब्लैक पेन के साथ आप ब्लू पेन जो है एक साइड पेन के तौर पर ले जा सकते हैं, लेकिन दोस्तों आपको जो गोले हैं वो काले पेन से, ठीक है ना, जो भी पाँच रुपए का आप स्कूल में नॉर्मल यूज करते हैं तो उसी काले पेन से दोस्तों आपको गोले भरने हैं। आपको ब्लू पेन यूज नहीं करना है, ब्लू पेन यूज नहीं करना है, जो आप स्कूल में करते थे वो यूज नहीं करना। आपको काला पेन दुकान से खरीद लेना है पाँच रुपए का नॉर्मल वाला, ठीक है ना। ज़्यादा वो आपको बॉल पेन यूज नहीं करना है, नॉर्मल वाला आपको काला पेन यूज करना है O M R sheet fill up करते समय। अब दोस्तों जब भी ओ एम आर सीट की बात हो रही है तो काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने प्रश्न किया कि ओ एम आर सीट कैसी आएगी, क्योंकि पहली बार वो एग्जाम देने वाले हैं, किस प्रकार से ओ एम आर सीट के गोलों को फिलअप करना है। तो देखिए दोस्तों आपके पास दो सौ प्रश्नों का पेपर आएगा, ठीक है ना, दो सौ प्रश्नों का पेपर आएगा और ओ एम आर सीट भी आएगी। उसमें दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको O M R fill, fill up करनी है, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको ऑप्शन दे रखे होंगे ए, बी, सी और डी, और नीचे की साइड आपको यहाँ पे प्रश्नों का क्रमांक दे रखा होगा, कौन सा प्रश्न है। इसके अलावा दोस्तों आपको गोले दे रखे होंगे, ठीक है ना। कुछ इस प्रकार से ओ एम आर सीट के अंतर्गत आपको गोले दे रखे होंगे। तो कौन सा, मान लीजिए पहले प्रश्न का आंसर सी है तो दोस्तों आपको पूरे सी को फिलअप कर देना है।
ठीक है ना। ना तो कलर, ना तो पेन से बाहर आपको करना है और ना अंदर शेष रहने देना, ठीक है ना। पूरा आपको कैलकुलेट करके अच्छे से भरना है, भले ही थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाए, लेकिन दोस्तों बिल्कुल भी गलती नहीं करनी, क्योंकि छोटी सी गलती आपका पूरा तीन नंबर का पेपर रद्द करा सकती है, ठीक है ना। कुछ इस प्रकार से आपको फिलअप करना है। ना तो दोस्तों इस ऐसे, ना तो ऐसे करेक्ट होगा और ना जब आप इसे बाहर काट देंगे ऐसे करेक्ट होगा, और जब आप खाली छोड़ देंगे तो वो तो ऑटोमेटिक गलत हो जाएगा। जो सबसे सटीक आंसर आपको माना जाएगा वो इस प्रकार से माना जाएगा, यानी कि पूरा आपको फिलअप करना है गोले को, कौन से पेन से, ब्लैक पेन से, काले पेन से, ठीक है ना। तो यही सबसे अच्छा तरीका है OMR sheet fill up करने का। जब इस प्रकार से आप ओएमआर को फिलअप करोगे और आपका प्रश्न करेक्ट होगा तो पूरे के पूरे आपको नंबर मिलने के चांसेस है। और नेगेटिव मार्किंग के बारे में काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने आंसर किया है। तो देखिए दोस्तों, नेगेटिव मार्किंग चाहे बीएसटीसी की बात कर ले या फिर बात कर ले दोस्तों पीटीटी की, दोनों एग्जामों में जो है दोनों एंट्रेंस टेस्ट है, एक बीएड के लिए और एक दोस्तों आपके बीएसटीसी पर, बीएसटीसी के एग्जाम के लिए, ठीक है ना। दोनों एंट्रेंस टेस्ट है और दोस्तों दोनों में जो है नकारात्मक जो शैली होती है, जो नेगेटिव मार्किंग है, नकारात्मक अंकन है, वो दोस्तों नहीं होता है। बाकी एग्जाम में आपने माना होगा कि एक बटा तीन नेगेटिव मार्किंग होती है, लेकिन बीएसटीसी और PTET में आप निश्चिंत रहिए, कैसे भी अगर आपका प्रश्न गलत भी है तो गलत प्रश्नों के लिए सही उत्तर को आपका गलत नहीं माना जाएगा, आपकी नेगेटिव मार्किंग उसमें नहीं है, तो इस बात से भी आप निश्चिंत हो जाइए। उसके अलावा दोस्तों और क्या-क्या बातें जो हैं आपको ध्यान रखनी है उसके बारे में भी देख ले। देखिए दोस्तों, पिछली बार जो काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने गलती की है, पिछली बार काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने कौन सी गलती की है, देखिए जब आपने बीएसटीसी का फॉर्म अप्लाई किया है तो दो प्रकार से आपने फॉर्म अप्लाई किया है, या तो आपने जनरल से फॉर्म अप्लाई किया होगा, या तो आपने जनरल से फॉर्म अप्लाई किया होगा, या फिर दोस्तों आपने संस्कृत से फॉर्म अप्लाई किया होगा, ठीक है ना, संस्कृत से आपने फॉर्म अप्लाई किया होगा। ये दो तरीके हैं दोस्तों बीएसटीसी का फॉर्म भरने के लिए। ज़्यादातर लोग जो हैं जनरल से फॉर्म अप्लाई करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे अभ्यर्थी होते हैं जिनके ट्वेल्थ में संस्कृत वगैरह थी और उन्होंने जो है संस्कृत से भी फॉर्म अप्लाई किया है। तो देखिए दोस्तों, जब आप जनरल से फॉर्म अप्लाई करते हैं, ठीक है ना, जब आप जनरल से फॉर्म अप्लाई करते हैं तो दोस्तों आपका जो चौथा क्रमांक होता है, यानी कि लैंग्वेज से संबंधित जो आपके प्रश्न आते हैं, जहां पर तीस प्रश्न हिंदी के आते हैं और बीस प्रश्न इंग्लिश के आते हैं। तीस प्रश्न हिंदी और संस्कृत दोनों के आते हैं, तो आपको हिंदी के प्रश्न सॉल्व करने हैं। अगर आपने जनरल से फॉर्म अप्लाई किया है तो हिंदी के जो तीस प्रश्न हैं उनको आपको सॉल्व करना है, ना कि इंग्लिश जो संस्कृत के तीस प्रश्न हैं उनको सॉल्व करना है, ठीक है ना, अगर आपने जनरल से फॉर्म अप्लाई किया है। वही दोस्तों अगर आपने संस्कृत से फॉर्म अप्लाई किया है तो हिंदी के तीस प्रश्नों की जगह आपको संस्कृत के तीस प्रश्न सॉल्व करने हैं, ठीक है ना। अगर आपने जनरल से फॉर्म अप्लाई किया तो हिंदी के तीस प्रश्न सही करने हैं और संस्कृत से फॉर्म अप्लाई किया है तो आपको संस्कृत के तीस प्रश्न सॉल्व करने हैं। और हिंदी और इंग्लिश के बीस प्रश्न तो आपको दोनों में से करने हैं। अगर आपने जनरल से भी फॉर्म किया तो भी इंग्लिश के बीस प्रश्न करने हैं और संस्कृत से भी किया है तो भी बीस प्रश्न इंग्लिश के करने हैं। ज़्यादा प्रॉब्लम आती है दोस्तों हिंदी के प्रश्नों में। काफ़ी सारे अभ्यर्थी जनरल से फॉर्म अप्लाई करते हैं और संस्कृत के तीस प्रश्नों को सॉल्व कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है। इससे आपके जो है हिंदी के जो तीस प्रश्न आते हैं वो पूरे के पूरे गलत हो जाएंगे और इससे दोस्तों आपकी मार्क्स भी कम होने के पूरे चांसेज है। और जिन्होंने दोस्तों जनरल और संस्कृत दोनों से अप्लाई किया है, दोनों से जिन्होंने अप्लाई किया तो दोस्तों उनके पास मौका रहता है, उनके पास मौका रहता है, या तो वो हिंदी के 30 प्रश्न सॉल्व कर सकते हैं या फिर संस्कृत के 30 प्रश्न सॉल्व कर सकते हैं। दोनों में से आपका, आपकी मर्जी, दोनों में से आप कोई भी प्रश्न सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने जनरल से फॉर्म अप्लाई किया है तो आपको हिंदी के 30 प्रश्न करने हैं। ये सबसे बड़ी जानकारी है दोस्तों, ध्यान से सुन लीजिएगा, बाकी आपको गलती नहीं करनी है बीएसटीसी एग्जाम जब आप देने जाओगे। और अगर आपने संस्कृत से फॉर्म अप्लाई किया है तो दोस्तों आपको संस्कृत के 30 प्रश्न सॉल्व करने हैं। काफी सारे अभ्यर्थियों ने दोस्तों जनरल से ही फॉर्म अप्लाई किया है तो उनको हिंदी के ही 30 प्रश्न करने हैं। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों जो काफी सारे अभ्यर्थी गलती करते हैं हर बार बीएसटीसी एग्जाम में, वो आपको नहीं करनी है, ठीक है ना। काफी सारे प्रश्नों का जवाब मैंने इस वीडियो में आपको दे दिया है। अब दोस्तों पेपर मैनेजमेंट के बारे में बात करें, ठीक है ना। बीएसटीसी का आपको मानना मान जो पता है कि जो पेपर होता है वो 200 नंबर का होता है, 200 नंबर का आपका पेपर होता है, सभी को मालूम है, जो कि 200 प्रश्न, माफ कीजिएगा 200 प्रश्न आते हैं उसमें, और 600 नंबर का आपका पेपर रहता है। प्रत्येक प्रश्न 3 नंबर का रहेगा, नेगेटिव मार्किंग ना के बराबर होती है। तो 600 में से आप कैसे मैक्सिमम मार्क ला सकते हैं, किन टॉपिक्स को आपको पहले करना है, बाद में छोड़ना है, और रफ कार्य की बात कहाँ करें रीजनिंग के अंदर, वो आपको कहाँ पर करना है। देखिए दोस्तों, जब आपको पेपर दिया जाएगा, पेपर दिया जाएगा तो रफ कार्य के लिए आपको जो है पेपर के अंत में एक खाली पन्ना दिया जाएगा, ठीक है ना। एक ही खाली पन्ना आपको दिया जाएगा, उसी खाली पन्ने में दोस्तों आपको रफ करना, कार्य करना है। अलग से आपको कोई पेपर दिया नहीं जाएगा। जो आपको पेपर दिया जाएगा जहां पर 200 प्रश्न होंगे 600 नंबर के, उसी के अंत में एक खाली पन्ना दिया जाएगा जहां पर आपको अपना रीजनिंग का मिलान करना है, रीजनिंग के प्रश्नों को सॉल्व करना है। तो एक ही पन्ने में आपको सारा रफ कार्य करने को दिया जाएगा। हालांकि केवल रीजनिंग में ही आप रफ कार्य करने की जरूरत पड़ेगी, बाकी टॉपिक्स को तो आप ऐसे ही सॉल्व कर देंगे। और दोस्तों देखिए चार टॉपिक्स है। पहला है दोस्तों जीके का पोर्शन, दूसरा है आपके मानसिक योग्यता, ठीक है ना, मानसिक योग्यता का पोर्शन है जिसे रीजनिंग कहते हैं। तीसरा है दोस्तों आपके टीचिंग एप्टीट्यूड जिसे शिक्षण अभिरुचि कहते हैं। और चौथा दोस्तों लैंग्वेज, जहाँ पे हिंदी, संस्कृत और इंग्लिश तीन मुख्य भाषाएं होती हैं, बाकी लैंग्वेज नहीं होती है, हालांकि उसमें फॉर्म अप्लाई नहीं होते हैं ज़्यादातर। तो देखिए दोस्तों जो टॉपिक, जिस टॉपिक के प्रश्न आपको सबसे अच्छे तरीके से आते हैं या फिर जिसकी आपने बहुत अच्छी तैयारी की है, उनको आपको सबसे पहले करना है। मेरी मानिए दोस्तों जो मानसिक योग्यता है यानी रीजनिंग वाला पोर्शन है, उसमें दोस्तों आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, उसमें मिलान वाले कार्य, रफ कार्य करने पड़ते हैं। तो ये वाला पोर्शन दोस्तों सबसे एंड में आपको करना है। मेरी मानिए तो रीजनिंग के प्रश्नों को सबसे अंत में, ठीक है ना, सबसे अंत में आपको सॉल्व करना है। और जो टॉपिक आपको सबसे अच्छा आता है, चाहे वो जीके हो, टीचिंग एप्टीट्यूड हो या फिर लैंग्वेज हो, उसको सबसे पहले आपको सॉल्व करना है। तो ये तो बात हो गई दोस्तों पेपर के बारे में। और दोस्तों जो सबसे अधिक आपको मार्क्स दिलाने वाला पोर्शन है वो है दोस्तों टीचिंग एप्टीट्यूड। इसमें दोस्तों टॉपर के भी अधिक नंबर आते हैं और जो सबसे नीचे वाला रैंकिंग वाला आते हैं उसके भी दोस्तों टीचिंग एप्टीट्यूड में लगभग अधिक ही नंबर आते हैं। तो ये ऐसा पोर्शन है दोस्तों जो आपके मार्क्स बढ़ाने में सक्षम है। और दोस्तों जो आपके जो बाकी अभ्यर्थियों से आगे ले जाने वाला जो पोर्शन है वो देखिए दोस्तों, एक तो जीके का पोर्शन है और दूसरा लैंग्वेज का, जहां पे हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में आती है। और यही एक ऐसे पोर्शन है दोस्तों जो आपके मार्क्स दूसरे अभ्यर्थियों से आगे ले जाएंगे, ठीक है ना।
तो कुछ इस प्रकार से आपको दोस्तों पेपर करते समय ध्यान रखना है। ये ये बातें दोस्तों काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने मैसेज किया है, कमेंट किया है वीडियोज़ में कि दोस्तों बीएसटीसी एग्जाम जो पहली बार देने जा रहे हैं 8 अक्टूबर 2 से 5 तक आपकी परीक्षा होगी, तो कौन कौन सी चीज़ें ध्यान में रखनी है, क्योंकि पहली बार वो एग्जाम देने वाले हैं। तो OMR sheet के बारे में मैंने बताया है, क्या क्या साथ में लेकर जाना है वो बताया है, एग्जाम में कौन सा पेन यूज करना है वो बताया है, क्या क्या नहीं ले जाना है और क्या क्या ले जाना है उसके बारे में भी आपको बताया है, पेपर में कौन से प्रश्नों को पहले करना है बाद में कौन सा करना है ये भी बताया है, और दोस्तों कौन सी गलती आपको बीएसटीसी एग्जाम देते समय नहीं करनी है, इस उन सभी के बारे में हमने चर्चा की है। इनके अलावा भी दोस्तों कोई प्रश्न आपके मन में, ठीक है ना, कोई प्रश्न आपके मन में बच गया है तो दोस्तों उसकी अलग से वीडियो नहीं बनेगी, आप कमेंट बॉक्स में जो है वो प्रश्न पूछ लेगा, मैं कमेंट बॉक्स में सभी का आंसर दे दूंगा। इनके अलावा भी, ठीक है ना, ये तो मेन बातें हो गई जो आपको ध्यान रखनी है। इनके अलावा भी अगर आपको कोई प्रश्न है जो कि बीएसटीसी एग्जाम से रिलेटेड है तो वो कमेंट बॉक्स में आप पूछ लीजिएगा, ठीक है ना, मैं प्रत्येक को रिप्लाई दे दूंगा पर्सनल। इसके बारे में अब और वीडियो नहीं आएगी दोस्तों, ये अंतिम वीडियो थी आपकी बीएसटीसी 2022 की गाइडलाइन को लेकर। और दोस्तों जब आप पेपर दोगे, ठीक है ना, पेपर दोगे तो उसमें जो दिशा निर्देश होंगे, जो गाइडलाइन होगी, जो इंस्ट्रक्शन होंगे, सबसे पहले आपको उनको पढ़ना है, उनको पढ़े बिना आपको पेपर नहीं देना है, ठीक है ना। सबसे पहले उनको पढ़ना है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में दे रखे होंगे तो उनको सबसे पहले आपको पढ़ना है, उसके बाद ही पेपर को शुरू करना है। और दोस्तों जब आपका पेपर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना, पाँच बजे आपका पेपर कंप्लीट हो जाएगा, तो दोस्तों OMR sheet के साथ आपका प्रश्न पत्र भी ले लिया जाएगा, ठीक है ना। प्रश्न पत्र आपको घर ले जाने नहीं दिया जाएगा, जो एग्जामिनर वहां पर होंगे, जो टीचर वहां पर होंगे, वो आपकी OMR sheet के साथ साथ आपका प्रश्न पत्र भी साथ में ले लेंगे, वो आपको घर ले जाने नहीं दिया जाएगा, आपको एग्जाम सेंटर से वापस खाली हाथ ही लौटना पड़ेगा। तो ये कुछ मुख्य बातें रही थी जो दोस्तों बीएसटीसी एग्जाम, बीएसटीसी अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण थी। और दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की यह वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण थी, हेल्पफुल थी। और मैंने बोला कि आपके मन में कोई प्रश्न है, कोई जो डाउट है, वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, पूरी कोशिश करूंगा उनका रिप्लाई देने की, ताकि बीएसटीसी एग्जाम में आपके द्वारा कोई भी गलती ना हो। तो सभी अभ्यर्थियों को मैं ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं बीएसटीसी एग्जाम में मैक्सिमम 400 प्लस स्कोर लाने को। और जब भी दोस्तों एग्जाम देने जाएंगे तो आपको निश्चिंत होकर बिना टेंशन के एग्जाम देने जाना है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो चैनल के साथ बने रहो दोस्तों क्लास के एंड में, ठीक है ना। और आपका एग्जाम के एंड में दोस्तों सभी मॉडल पेपर को, जो भी आपका पेपर था उनको दोस्तों आंसर की के साथ सॉल्व करवाया जाएगा। कट ऑफ के वीडियो भी जल्दी जारी होने वाला और बीएसटीसी 2022 के बाद जो काउंसलिंग, कॉलेज अलॉटमेंट के वीडियोज होंगे वो भी इस चैनल पर आपको मिलने वाले हैं। तो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल आगे भी आपका ये चैनल रहने वाला है। तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर देना और कनेक्टेड रहिए दोस्तों इस चैनल के साथ, क्योंकि आगे भी आपको महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर मिलने वाली है। तो दोस्तों मिलते हैं किसी और नई क्लास में, तब तक लेते हैं अलविदा। निश्चिंत रहिए, जितनी भी तैयारी बची है कीजिए और बीएसटीसी 2022 का एग्जाम के लिए सभी सचेत हो जाइए, तैयार हो जाइए। तो धन्यवाद।